ओम नमः भगवते वासुदेवाय। मैं आचार्य आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। मित्रों, 4 दिसंबर को सूर्य ग्रहण लगने वाला है। यह सूर्य ग्रहण साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण होगा। ऐसे में सूर्य ग्रहण का बहुत लगना महत्वपूर्ण है। विशेष रूप से जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको कुछ सावधानी बरतनी होगी। तो मित्रों, मैं आचार्य आज की इस वीडियो में आपको सूर्य ग्रहण का सही समय, सूतक काल और सूर्य ग्रहण में गर्भवती महिलाओं के साथ साथ अन्य पुरुष और बच्चे महिलाओं को कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि आपको सूर्य ग्रहण के दौरान करने होंगे और कौन से ऐसे कार्य हैं जो कि सूर्य ग्रहण के दौरान करना वर्जित होता है, कौन से देवी देवताओं को आप इस दौरान पूजा उपासना कर सकते हैं, कौन से मंत्रों का उच्चारण करना आपके लिए शुभ रहेगा, इन सभी के बारे में मैं आचार्य आपके साथ पूरी जानकारी चर्चा करने वाला हूं। तो आपसे विनती है कि आप वीडियो को पूरा देखें और बताई गई जानकारी को आप समझें। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि ऐसी ही जानकारी आपको समय से मिल सके। तो मित्रों, 4 दिसंबर को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण साल 2021 का आखिरी सूर्य ग्रहण रहेगा और यह सूर्य ग्रहण दक्षिण अफ्रीका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका और अंटार्कटिक के दक्षिण भागों में लोग देख सकते हैं। इसी के साथ गर्भवती महिलाओं को कुछ विशेष सावधानी बरतने की जरूरत होगी। पहले तो मैं आपको बता दूं कि आप लोगों को जितने भी गर्भवती महिलाएं हैं उन सभी को भोजन ग्रहण नहीं करना है। भोजन में तुलसी के पत्ते को डाल कर रखना है और ग्रहण काल में भोजन न करें। इसलिए महिलाओं को इस समय भगवान जी का नाम लेना चाहिए। आप गुरु श्री हरि विष्णु जी का मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं और श्री गोपाल जी का मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। ग्रहण काल के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं को नुकीली वस्तु जैसे कि चाकू, कैंची, सुई इत्यादि का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ना ही इसके संपर्क में आना चाहिए। इस समय पानी भी न पिएं और ना ही कर का कोई काम करें। और आप लोगों को बता दें कि आप लोगों का यह जो सूर्य ग्रहण लगने वाला है यह 4 दिसंबर की दोपहर दस बजकर उनसठ मिनट से प्रारंभ होगा और सूर्य ग्रहण का समापन दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर होगा। इस दौरान आप सभी को बहुत ही साथ सतर्क रहने की जरूरत रहेगी। मित्रों, आप लोगों की जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि आप लोगों को इस दौरान कभी भी सूर्य ग्रहण को न देखें और सूर्य ग्रहण के प्रकाश में भी आप न पड़ें, क्योंकि इस दौरान आप लोगों पर बहुत ही नेगेटिव इफेक्ट सूर्य ग्रहण का पड़ सकता है।